लगबग 96 साल पहले जिस हिमारत का निर्माण हुआ एक सुचमाले इस खंबो पर खड़ी वो गोल सी एक इमारत जिसने इंदुस्तान की इबारत लिख जिसे अंग्रेजों ने बन माई जिस हिमारत में हमारे देश के समिधान का निर्माण हुआ जहां समिधान की हरायतों के दिनों दिन वहसे हुई जिहां हम बात कर रहे हैं संसत भवन जो अब इतिहास बनने जा रहा है दरसल 18 सितंबर से संसत के विशेश सत्र की शुरुवात पुराने संसत भवन में हुए लेकिन कल यानी 19 सितंबर को ने संसत भवन में प्रिवेश होगा और फिर वहीं से नियम लाग हुआ और राजेंद्र प्रशाद ने भारत के पहले राष्ट पती का पत संभाल रादे की 18 जन्वरी 1927 को गवर्णर जन्रेल की कारेकारी परिशत के सदस्य उद्योग और श्रम विभाग के प्रभारी सर भुपेंद्रनाथ मित्रा ने भारत के तत्कालिन वायस राय लोड इर्विन को भवन का घाटन करनी के लिए अमन्त्री किया वहीं आपको तादे कि पुराने संसत भवन ने साल 1991 से 1998 की बीच 5 प्रधान मंत्रियों को देखा 21 जून 1991 को पीवी नर्सिमा राव देश के प्रधान मंत्री बने सोला माई 1996 को अटल भिहारी बाच पे प्रधान मंत्री बनकर सदन पहुंच वहीं उनकी सरकार सिर्फ 16 दिन ही चल पाई इसके बाद एक जून साल 1996 को स्डी देव गोडा देश के प्रधान मंत्री बने सदन इसके बाद 19 मार्च 1998 को अटल भिहारी बाच पे फिर प्रधान मंत्री बनकर संसत पहुंच प्रधान मंत्री के पद पर रहते वे तीन प्रधान मंत्रियों का निधन हो इसमें जवार लाल नहरू, लाल बहादुर शास्त्री और इंद्रा गांधी के नाम शामिल है 27 माई 1964 को जवारलाल नहरू को दिल का दोरा पड़ा जिससे उनका निधन हो गे इसके बाद देश के दूसरे प्रधान मंत्री लाल बहादुर शास्त्री का निधन ताशकन में 11 जनवरी 1967 को हुआ उसके बाद इंद्रा गांधी की 34 अक्टूबर 1984 को उनके हत्या कर दिये